राम राम जी सारा ना, होपफुली सारे ठीक ठाक होंगे। तो आज की वीडियो में बात करेंगे एमडीयू के रिजल्ट्स के बारे में। तो आपके रिजल्ट कब तक आएंगे इसको लेकर बहुत सारे स्टूडेंट का डाउट रह रहा है कि हमारे रिजल्ट कब आएंगे, रेगुलर वालों कब आएंगे, डिस्टेंस वालों कब आएंगे। तो आज की वीडियो में फुल में इसी के बारे में बात करेंगे और जब तक रिजल्ट नहीं आता तब तक आप दोबारा से इस वीडियो के बाद कमेंट ना करें, क्योंकि इसमें आपकी सारे के सारे डाउट है वो क्लियर कर देंगे। तो सबसे पहले मैं बताता हूँ आपको कि आपके रिजल्ट है वो कब आते हैं। तो आपके जो ओड और इवन सेमेस्टर के रिजल्ट है वो आपके मिनिमम आपके पैंतालीस और मैक्सिमम आपके साठ या पैंसठ दिन तक आपके जो रिजल्ट है वो आ जाते हैं, यानी कि डेढ़ से दो महीने में आपके जो रिजल्ट है वो आते हैं। और आपके जो exams है अब की बार मोस्टली आपके दिसंबर के लास्ट तक खत्म हो चुके हैं। प्रैक्टिकल जो सब्जेक्ट बचते हैं उनके सिर्फ प्रैक्टिकल पेंडिंग रहती है, वो भी आपकी लगभग है एक से पंद्रह तक कंप्लीट करवा दी जाएगी। तब तक आपके पेपर वो भी चेक हो लेंगे, उनका रिजल्ट अपडेट हो जाएगा। उसके बाद जैसे ही आपकी प्रैक्टिकल का रिजल्ट जाएगा, रिजल्ट जाने के बाद आपके टोटल नंबर सेलेक्ट होके टोटल होके उसके बाद आपका रिजल्ट है वो अपडेट कर दिया जाएगा। तो इस प्रोसेस में कितना टाइम लगेगा, कब तक आपका रिजल्ट आएगा, इस चीज के बारे में आपको बता देता हूं कि आपके जो exams है वो दिसंबर के लास्ट तक खत्म हो गए थे और आपके अभी पैंतालीस से पचास या साठ दिन काउंट करें तो वो आपके फरवरी में जाके होती है। मैंने पहले भी ये चीज़ बताई थी कि आपके जो रिजल्ट है वो आपके फरवरी में आएंगे, सेकंड वीक के बाद आपके रिजल्ट है वो आने की संभावना है। जिसके आपके exams पहले खत्म हुए थे उनके जो रिजल्ट है वो थोड़े से जल्दी आएंगे, जिसके आपके बाद में उनके लेट आ सकते हैं। उसके साथ साथ जो आपके डिस्टेंस के आपके रिजल्ट है उनमें आपका थोड़ा सा डिले हो सकता है, क्योंकि रेगुलर के जो रिजल्ट है और exams है वो पहले कंडक्ट करवाए जाते हैं, लेकिन जो आपके डिस्टेंस वाले हैं उनके लिए थोड़ा सा डिले भी कर दिया जाता है, उनके लिए कोई इश्यू नहीं होता है। तो इस चक्कर में क्या है कि डिस्टेंस वालों को थोड़ा सा वेट करना पड़ सकता है, लेकिन जो रेगुलर वाले हैं उनके ऑन टाइम रिजल्ट आएंगे। डिस्टेंस का भी ऑन टाइम ही आएगा रिजल्ट, ये दिक्कत ना लो कि ज़्यादा डिले करेंगे, सिर्फ दो चार दिन का हेर फेर रह सकता है, उससे ज़्यादा आपका कुछ नहीं होगा। ओके, और जो भी बच्चा अभी प्रैक्टिकल में फेल था या फिर प्रैक्टिकल उसकी आने वाली, तो भाई प्रैक्टिकल कंपलसरी देनी जरूरी है, क्योंकि आपके अगर प्रैक्टिकल नहीं दोगे तो फिर आप आपको आगे क्या है कि थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों चीज देनी पड़ेगी। सो जिसकी भी प्रैक्टिकल नहीं बनी वो बनवा ले या फिर बना ले खुद, ठीक है, जो भी आपकी मर्जी है वो करके उसके बाद थोड़ी वाई वाई की प्रिपरेशन करके आप जा सकते हो। उसके बाद आप कंपलसरी एक बार ट्राई जरूर करो, मे भी ये हो सकता है कि आप रीअपीयर देने के बजाय इंप्रूवमेंट दो तो अच्छा रहता है। ओके, यानी कि आपको अगर सत्तर नंबर नहीं आते, मे भी आपके चालीस आ जाए तो भी बढ़िया है, एक तो एक हज़ार रुपये बच जाएंगे, दूसरी घर वालों से गाली खाने से बच जाओगे, ठीक है। उसके साथ साथ एक माइंड पे प्रेशर रहता है कि हाँ मेरे री आ गई, री आ गई, अगली बार क्या करूंगा। ओके, खासकर फाइनल ईयर वाले बच्चे जरूर इस चीज़ के ऊपर ध्यान दें कि वो अपनी प्रैक्टिकल वगैरह कोई भी चीज़ मिस ना करें। सो आज की वीडियो में इतना ही था कि आपके जो रिजल्ट है रेगुलर और डिस्टेंस सभी के सभी आपके फरवरी में आ जाएंगे। थोड़ा बहुत डिले होंगे तो फरवरी लास्ट तक आपके रिजल्ट है वो आ जाएंगे। फरवरी के सेकंड वीक में आपके रिजल्ट आने स्टार्ट हो जाएंगे, पाँच सात दिन आगे पीछे हो सकता है। ओके, सो मिलते हैं जल्दी नई वीडियो लेकर। तब तक अगर आपका कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो या फिर हमारी जो Instagram आईडी आपको यहाँ पे दिख भी रही होगी, इस पर जाके हमें डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो। मिलते हैं जल्दी नई वीडियो लेकर, तब तक के लिए राम राम।